अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। बच्चों, आज हम देखेंगे tenth class computer science most important long questions. इन क्वेश्चंस के एग्जाम्स में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। ये most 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 important questions हैं आपके पास। अगर आप यही क्वेश्चंस तैयार कर लें तो इंशाल्लाह आपका हंड्रेड परसेंट paper question का पोर्शन अटैम्प्ट हो जाएगा। क्वेश्चन की तरफ आ जाएं। क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, अपने लैब कंप्यूटर के आईडीई में सी प्रोग्राम फाइल को बनाने के लिए मराहिल तहरीर करें। क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास, कंपाइलर का मकसद बयान करें। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारे पास, ज़ख़ीरा अल्फाज की तारीफ़ करें और सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कोई से बीस ज़ख़ीरा अल्फाज तहरीर करें। क्वेश्चन नंबर फोर है जी हमारे पास, सी प्रोग्राम के स्ट्रक्चर के मेन पार्ट्स को बयान करें। क्वेश्चन फाइव है जी, कांस्टेंट और मुतग़य्यरात पर तफसीली नोट तहरीर करें। नीचे आ जाए, नीचे है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स, मुतग़य्यरात के नामों के कवानीन तहरीर करें। क्वेश्चन नंबर सेवन है जी हमारे पास, मुतग़य्यर के डाटा टाइप्स को तफसील से बयान करें। क्वेश्चन नंबर एट है, रिलेशनल ऑपरेटर्स क्या हैं, एक मिसाल से वजाहत करें। उसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारे पास नाइन है, मुंतकी ऑपरेटर्स क्या हैं, एक मिसाल से वजाहत करें। क्वेश्चन नंबर टेन है जी हमारे पास, असाइनमेंट ऑपरेटर्स को तफसीली बयान करें। क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारे पास, एक प्रोग्राम तहरीर करें जो एक मुरब्बे की एक सिमत की लंबाई का इनपुट ले और मुरब्बे का रकबा मालूम करें। नेक्स्ट है जी हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तरतीब और सिलेक्शन स्टेटमेंट में फ़र्क बयान करें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है जी हमारे पास, इफ़ स्टेटमेंट का स्ट्रक्चर तफसील के साथ तहरीर करें। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है जी हमारे पास, इफ़ एल्स स्टेटमेंट के स्ट्रक्चर को तफसील के साथ तहरीर करें। नेक्स्ट है हमारे पास, आप एक एरे को कैसे डिक्लेयर कर सकते हैं, एरे डिक्लेरेशन के तीन हिस्से तफसील से बयान करें। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है जी हमारे पास, फॉर लूप के स्ट्रक्चर्स को बयान करें। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है जी, एरे पर तफसीली नोट तहरीर करें। क्वेश्चन नंबर एटीन है हमारे पास, दो से सौ तक की रेंज में मुनफरिद अदाद को प्रिंट करने का प्रोग्राम तहरीर करें। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है जी हमारे पास, आर्ग्यूमेंट्स और पैरामीटर्स में फ़र्क बयान करें एक मिसाल के साथ। क्वेश्चन नंबर टू जो है जी हमारे ट्वेंटी है जी हमारे पास, फंक्शंस को इस्तेमाल करने के फ़वाइद बयान करें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, फंक्शंस की अक़साम पर तफसीली नोट तहरीर करें। क्वेश्चन नंबर टू ट्वेंटी टू है जी हमारे पास, सिग्नेचर ऑफ फंक्शन पर तफसीली नोट तहरीर करें। ये थे जी हमारे पास टेंथ क्लास कंप्यूटर साइंस के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। इस तरह के मज़ीद पेयरिंग स्कीम्स के लिए, गेस पेपर्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। All the best students for your exams. अल्लाह हाफिज़।